Hi, welcome to my channel. चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री सॉल्व करते हैं, ध्यान दीजिएगा। A solid rectangular piece of iron measures 1.05 metre. देखिए ये मीटर में दिया हुआ है, तो ये जो है लेंथ आपका दिया हुआ है, ठीक है, इसलिए बड़ा लेंथ है। और ये ब्रेथ आपका है 70 सेंटीमीटर और आपका ये 1.5 सेंटीमीटर हाइट। ओके, करा क्या, find the weight of this piece. अब जो है ये जो पीस आयरन का पीस है जो कि रेक्टेंगुलर है, रेक्टेंगुलर पीस मतलब क्या कि ये क्यूबाइडल शेप में है। जब भी रेक्टेंगुलर नाम देना समझिए कि क्यूबाइडल शेप है, यहाँ बोला नहीं है क्यूबाइडल शेप, तो आपको रेक्टेंगुलर जब बोले तो समझिए कि क्यूबाइडल शेप है इसका, ठीक है। मीन्स ऐसा होगा, पतला सा है और ये इतना लंबा काफ़ी ज़्यादा है, और ऐसे करके आप बना सकते हैं। मतलब मैं रफ डायग्राम यहाँ बना देता हूँ एक, जो कि ऐसा कुछ होगा, ठीक है, ऐसा कुछ है आपका। तो ये जो आयरन रॉड है इसका जो लेंथ दिया हुआ है वो दिया हुआ है, चलिए सॉल्व करते हैं। तो एक्चुअली पूछा क्या, देखिए find the weight of this piece, इस, इस पीस का वेट निकालना है, वेट, ओके, और वो भी निकालना है इन किलोग्राम्स। ये याद रहना चाहिए कि किसमें पूछा है, क्योंकि जिसमें पूछा है वो यदि आप नहीं निकालते हैं तो आपके मार्क्स कट जाते हैं। कह रहा है किलोग्राम से, इफ कह रहा है कि यदि आपको ये पता हो कि one centimetre cube of iron weighs eight grams, मतलब कि एक सेंटीमीटर क्यूब जो है इसका निकालेंगे जो कि Volume है, मतलब वन सेंटीमीटर क्यूब का जो Volume होगा इस आयरन का वो एट ग्राम का है, मैंने उसका वेट जो है एट ग्राम है, इतना भार है उसका। तो बताइए कि पूरा कंप्लीट का वेट कितना होगा, किलोग्राम में पूछ रहा है, ओके। तो जिसमें पूछा है हम उसी में निकालेंगे। तो पहले हम इसका Volume निकाल लेते हैं, टोटल Volume, ठीक है, फिर हम निकाल लेंगे जो भी निकालना है हमें। तो हमारा दिया हुआ है given that, given that L is equal to, L means length, okay, तो लेंथ दिया हुआ है 1.05 मीटर, इसको हम कन्वर्ट कर लेंगे सेंटीमीटर में। तो सेंटीमीटर में कन्वर्ट करने के लिए हम क्या करेंगे, हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो 1.05 इंटू हंड्रेड, तो ये हो जाएगा सेंटीमीटर, मीन्स हो जाएगा 105 सेंटीमीटर। अब हम लिख लेते हैं ब्रेथ, ब्रेथ आपका है 70 सेंटीमीटर, तो ये तो सेंटीमीटर में दिया ही है, कोई टेंशन नहीं है। उसके बाद से आपके पास है हाइट, हाइट आपका है 1.5 सेंटीमीटर, ओके। तो अब निकाल लेते हैं आपका Volume. देखिए यहाँ पे पॉइंट आपका ये है, यहाँ यहाँ पे, तो अब निकाल लेते हैं रिक्वायर्ड Volume ऑफ, चलिए यहाँ लिख सकते हैं Volume of rectangular piece, Piece of iron is equal to होगा length into breadth into height, ठीक है। तो लेंथ कितना है, लेंथ आपका है 105 इंटू ब्रेथ आपका है 70 सेंटीमीटर। हम यूनिट नहीं लिख रहे हैं क्योंकि यूनिट हम बाद में रख देंगे ऐसे ही। इंटू ये है आपका 1.5, ठीक है, सब सेंटीमीटर में है। ये ध्यान रखना जरूरी है कि सब के सब जो है सेंटीमीटर में होना चाहिए। अब यहाँ पर 105 रहेगा इंटू इन दोनों को पहले मल्टीप्लाई कर लीजिए तो 15 सेवन जा होता है 105 और ये जीरो रहेगा, लेकिन ये डेसिमल एक यहाँ पर है इसलिए एक डेसिमल बढ़ाएंगे यहाँ पे तो डेसिमल यहाँ आ जाएगा मल्टीप्लाई करेंगे तो, तो ये जीरो कैंसिल आउट हो जाएगा मतलब फाइनली। और इन दोनों को फिर से मल्टीप्लाई कर देंगे तो क्या मिलेगा, देखिए 105 और 105 को मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या होगा, 105 को मल्टीप्लाई करेंगे 105 से, तो इसको मल्टीप्लाई करना बड़ी आसान होता है। क्या करना होता है कि देखिए ये, ये देखना होता है कि 100 से ये कितना ज़्यादा है, तो 100 से 5 ज़्यादा है प्लस में, और ये भी 100 से ज़्यादा है 5, तो क्या करिए 105 में 5 ऐड कर दीजिए, मिलेगा आपको 110, ठीक है। तो ये उस आंसर का लेफ्ट के 3 डिजिट्स आ गए हैं आंसर में, और इन दोनों को मल्टीप्लाई कर लीजिए, ट्वेंटी फाइव है ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव यहाँ रख दीजिए, तो ये आपका पूरा आंसर हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे मैं रख देता हूँ, देखिए 105, 105 को मल्टीप्लाई करेंगे तो मिलेगा आपको 11025। आपका जो प्रोसेस है वैसे मल्टीप्लाई कर लीजिएगा, मैंने अपने प्रोसेस से कर लिया है, ओके। अब यहाँ पे आ गया इतना, क्या आया यहाँ पे सेंटीमीटर क्यूब में आया है आपका, Volume आ गया है आपका। तो हम Volume मिल गया, इतना सेंटीमीटर क्यूब मिल गया है, और हमें ये पता है कि 1 सेंटीमीटर क्यूब जो है 8 ग्राम का है, तो इतना सेंटीमीटर क्यूब कितने ग्राम का होगा सोचिए। तो यहाँ पर यूज होगा यूनिटरी मेथड। तो यूनिटरी मेथड क्या कहता है, सिंस, यहाँ लिख सकते हैं since 1 centimetre cube is equal to 1 gram, ये रुकिए ऐसा लिख सकते हैं, of, of iron, of iron weighs, weighs 1 gram, sorry 8 gram है ना, जो आपको क्वेश्चन पूछा है यहाँ पे दिया हुआ है, यहाँ पे 8 ग्राम्स दिया हुआ है, ये याद रखिए यहाँ पे 8 ग्राम्स। तो 1 centimetre cube of iron weighs 8 grams, इसलिए जो इतना दिया हुआ है eleven thousand zero, eleven thousand twenty five centimetre cube iron weighs, uh, will वे कितना हो जाएगा? देखिए यूनिटरी मेथड के अनुसार यदि वन सेंटीमीटर क्यूब में का वेट जो है एट ग्राम है तो eleven thousand twenty five centimetre cube का जो वेट होगा वो मल्टीप्लाई कर देंगे एट में, वही आएगा। ठीक है, मीन्स इसका होगा eleven thousand twenty five into eight, है कि नहीं? वन का एट है तो इतने का कितना होगा? जैसे कि छोटे समझिए, वन सेंटीमीटर क्यूब का यदि एट ग्राम है तो टू सेंटीमीटर क्यूब का कितना होगा? एट टू जा सिक्सटीन होगा, सिक्सटीन ग्राम, क्योंकि दोगुना बढ़ता जाएगा ना, जितना ही ज़्यादा Volume होगा उतना ही ज़्यादा वेट होगा। उसी तरीके से इतने का निकालने के लिए मल्टीप्लाई कर देंगे, तो जब यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे तो एट फाइव जा forty, zero four carry over, eight two जा sixteen, sixteen four twenty, zero two carry over, eight zero जा जीरो तो टू हो गया, ऐसे ही एट वन जा एट एंड एट वन जा एट। ठीक है, तो हमारा आ चुका है इतना, क्या आया है? ग्राम में आया है। ओके, इतना ग्राम, लेकिन हमें तो ग्राम में निकालना नहीं है, हमें निकालना है किसमें? किलोग्राम्स में निकालना है। तो ग्राम को कन्वर्ट कर दीजिए किलोग्राम्स में। तो यहाँ पे कन्वर्ट जब करेंगे तो क्या करेंगे, वन थाउजेंड से डिवाइड कर देंगे। कैसे पता, कैसे हम कर रहे हैं सोचिए, हमें वही कन्वर्जन यूनिट्स जानने पड़ेंगे। कन्वर्जन में क्या होता है कि हमें पता होना चाहिए, देखिए यहाँ पे, यहाँ पे निकालना क्या है कि eighty eight grams, eighty eight two thousand gram बराबर हाउ मच किलोग्राम, यही करना है ना। तो किलो यहाँ पर है, देखिए किलो और ग्राम, तो ग्राम जो है छोटा यूनिट है किलोग्राम से, इसलिए हम क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे। लेकिन कितना से डिवाइड करेंगे, तो थाउजेंड से डिवाइड करना पड़ेगा। तो हमें वो चार्ट में ध्यान से देखना पड़ेगा कि कितना दूर बाद ये किलोमीटर आ रहा है, किलोग्राम आ रहा है। ओके, किलोग्राम मतलब कि किलोमीटर और ग्राम मतलब कि मीटर, ये ध्यान रखिए। ओके, तो ये हो जाएगा आपका वन था, यहाँ पे डिवाइड कर देंगे कितना से, वन थाउजेंड से, तो मिलेगा आपको eight eight two double zero और डिवाइडेड बाई वन थाउजेंड। और यहाँ पे आप के जी कर सकते हैं, मतलब कि वन थाउजेंड करने के बाद यहाँ पे के जी लिख सकते हैं। तो ये दो जीरो कट जाएगा, लेकिन एक जीरो एक टेन बचा हुआ है, तो डिवाइड करेंगे जब तो डेसिमल यहाँ पे आ जाएगा। मीन्स फाइनली इसका जो आंसर आएगा वो आ जाएगा eighty eight point two kilogram, right. Eighty eight point, okay दिख नहीं रहा है, सॉरी, मैं यहाँ ना लेकर के यहाँ लिख देता हूँ। यह आएगा eighty eight point two kilograms, right. तो ये आपका आंसर है। Thank you so much for watching.